देख लो ड्राइंग में पास हो जाओगे। कितने नंबर में पास होना है आपको, परीक्षा में क्या क्या लेकर जाना है, परीक्षा के लिए टिप्स व ट्रिक, पुराने पेपर यहाँ से देखोगे। आज हम आपको पुराने पेपर प्रीवियस ईयर का पेपर दिखाएंगे। तो परीक्षा में क्या लेकर जाना है सबसे पहले आपको हम बता देते हैं कि सेट स्क्वायर ले जाना है, गोला प्रकार ले जाना है और आपको एक स्केल ले जाना है तीस सेंटीमीटर का। और उसके बाद आपको पेंसिल ले जानी है। पेंसिल में कौन कौन सी पेंसिल ले जानी है आपको, टू एच लीजिए, एच बी लीजिए और एच और टू एच फोर लीजिए आप, टू एच, एच बी और फोर एच, ये तीनों पेंसिल आपको ले जाना है। साथ में आपको इरेजर ले जाना है, शार्पनर ले जाना है और चांदा ले जाना है। तो इन सब चीज़ों के साथ आपको चलना है। आपको अपना ड्राइंग शीट ड्राइंग शीट मिलेगा आपको एक एग्जाम हॉल में, वहाँ पे आप उसको उस ड्राइंग शीट पे इन सब चीज़ों से ड्राइंग बनाएंगे। तो ड्राइंग में कितने नंबर में पास होना है आपको, परीक्षा में क्या ले जाना है आपको हमने बता ही दिया। परीक्षा के लिए टिप्स और ट्रिक आपको हम वीडियो में बताएंगे। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं आप अगले वीडियो की तरफ हम। तो काफ़ी लोगों ने पूछा कि इस ITI का Engineering Drawing का पेपर के किस क्वेश्चन डालिए, तो उसके बारे में आज हम आपको लेके आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये सन 2020 मतलब प्रीवियस ईयर का पेपर है, ITI engineering drawing. तो इसमें देख लीजिए आप सबके लिए लिखा हुआ है कि पेपर फोर्थ Engineering Drawing यहाँ पे लिखा है। और एनुअल एग्जामिनेशन मतलब वार्षिक परीक्षा है। कॉमन फॉर ऑल ट्रेड्स मतलब सभी ट्रेड्स के जो Engineering ड्राइंग्स के पेपर होते हैं वो एक एक जैसे होते हैं, कॉमन होते हैं, उसमें कोई चेंजिंग नहीं रहता है। तो सब ट्रेड के लिए बराबर है ये पेपर, सबको सबके लिए है, किसी को अलग से कोई क्वेश्चन पेपर नहीं मिलेगा ड्राइंग का। तो चलिए इसमें देखते हैं क्या क्या पूछा है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ देख लीजिए, टाइमिंग। टाइमिंग तीन घंटे का होता है। टोटल मार्क्स फिफ्टी, पचास मार्क्स होते हैं। और यहाँ नोट जो लिखा हुआ है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, मतलब कि आपको सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, तब जाके आपको पचास नंबर टोटल मिलेंगे। अगर आप एक भी क्वेश्चन छोड़ते हैं तो आपका माइनस नंबर में माइनस होना तय है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन क्या क्या पूछा है। तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक देख लीजिए। सबसे पहले है draw free hand drawing of, मतलब आपको हैंड हाथों द्वारा बिना किसी नाप के फ्री स्केच बनाना है। उसमें से दो दिया है, एक है ए में स्क्राइबर, बी है centre punch. Total marks ten. तो दोनों बनाने हैं आपको, पाँच पाँच नंबर का है ये। अगर एक बनाओगे एक छोड़ोगे तो इसमें सिर्फ आपको पाँच ही नंबर मिलेंगे। जब तक आप दोनों नहीं बनाओगे इन दोनों को तब तक आपको दस नंबर नहीं मिलेंगे। जब दो बनाओगे तो दोनों को मार्क्स दस मिलेंगे आपको। तो दोनों बनाने हैं, स्क्राइबर और सेंटर पंच। नेक्स्ट है Draw an ellipse by four centre method, draw an ellipse by four centre method, major axis 80 millimetre, minor axis 40 millimetre millimetre. तो ये भी आपका 10 नंबर का क्वेश्चन है, दूसरा भी। तो इसमें आपको एलिप्स बनाना है, कैसे बनाया जाता है ये हम आपको भी बताते हैं कि फोर मेजर मेथड से बनाना है। यहाँ पे लिखा है फोर सेंटर मेथड। तो नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन इसमें दिया है draw the given cover plate and place the dimension in the align system. मतलब इसमें जो ये डायमेंशन है, जैसे यहाँ 20 है, 25 है, 15 है, तो इसको एलाइन सिस्टम से आपको लिखना है। मतलब कि डायमेंशन को, जैसे आपको एक डायमेंशन लाइन बनानी होती है एरोहेड के साथ, तो इस तरीके से आपको डायमेंशन लाइन बना बना के उसके ऊपर तब 20 लिखना है। फिर ऐसे नीचे इधर जो लिखा है 20, यहाँ पे भी आपको जो रूल होता है डायमेंशन लाइन बनाने का, जितने माप पे आपको बनाना होता है, कितने मिलीमीटर पे आपको एक्सटेंशन लाइन खींचनी है, कितने मिलीमीटर दूर पे आपको डायमेंशन लाइन खींचनी है, तो ये सब कॉलेज में पढ़ाया जाता है। तो उसी के आधार पे आपको डायमेंशन लाइन खींच के ऊपर इसके लिखना होता है माप जो लिखा गया है, इसी को अलाइन सिस्टम द्वारा लिख के आपको इस प्लेट में जो माप दर्शाया गया है उसको दर्शाना है। तो ये भी आपका 10 नंबर का है, इसको भी आपको बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे important question number 4, draw front view, side view and top view in third angle projection. इस चीज़ को बहुत बारीकी से ध्यान में रख के आप बनाइएगा कि ये थर्ड एंगल पूछ रहा है कि फर्स्ट एंगल पूछ रहा है। थर्ड एंगल पूछ रहा है तो थर्ड एंगल बनाना है, फर्स्ट एंगल पूछेगा तो फर्स्ट एंगल बनाना है। Projection of the given object, जो ऑब्जेक्ट दिया गया है इसके टॉप व्यू और साइड व्यू और फ्रंट व्यू को अलग-अलग पार्टों में निकाल के बनाना है। ये 20 नंबर का है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको करना अनिवार्य है, इसमें ज़्यादा टाइम लगता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन आप लोग जब भी क्वेश्चन आपको मिले परीक्षा में सबसे पहले इसको करना अनिवार्य है, उसके बाद बाकी चीज़ों को बाद में भी बना सकते हैं, इसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने, करने के लिए आपको फोर्थ सबसे पहले आपको ये सब ये बनाना ज़रूरी है, आर्थोग्राफी, आइसोमेट्रिक जो भी रहेगा। उसके बाद बाकी छोटे-छोटे जो क्वेश्चन हैं उनको बनाना शुरू करिएगा। तो आइए आपको दिखाते हैं कि इन सब का आंसर कैसे कैसे बना है। पहले आपको दिखाते हैं ड्रा फ्री हैंड स्केच के बारे में कि कैसे बनाया जाता है। तो ये है draw free hand drawing of scriber और सेंटर पॉइंट। तो यहाँ नीचे हमने दे, दे रखा है, देखो engineering drawing paper first year solution. तो नीचे यहाँ लिखा है क्वेश्चन नंबर 1, draw free hand drawing of scriber और सेंटर पंच। तो आंसर इसका यहाँ पे बना हुआ है।
ये है ड्रा फ्री हैंड स्केच, इसको बोलते हैं स्क्राइबर। यह है स्क्राइबर। तो इसको आपको बनाना है, जैसे चित्र मतलब रहता है उसको उसी तरीके से बनाना है। छोटा बड़ा हो जाएगा उससे कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको ये दर्शाना है कि ये स्क्राइबर की तरह ही दिख रहा है, बस स्क्राइबर के आकार का आपको बना के इसको फाइनल करना है। नेक्स्ट है दूसरा पूछा था सेंटर पंच। सेंटर पंच भी आपको फ्री हैंड इसका फ्री हैंड बनाना है, इसमें भी आपको कोई माप जोख नहीं करना है और जैसे सेंटर पंच दिखता है वैसे बनाना है। Centre punch, dot punch, prick punch सब एक ही जैसे होते हैं, बस उसमें आपको एंगल का फ़र्क होता है। ये एंगल दर्शाना आपको बहुत ज़रूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि ये प्रिक पंच है कि सेंटर पंच है या डॉट पंच है। तो डॉट पंच का जो भी कोण होता है वो सिक्सटी डिग्री होता है, सेंटर पंच का नाइन्टी डिग्री होता है और प्रिक पंच का जो है थर्टी डिग्री होता है। तो कोण के माध्यम से ही हमें पता चलता है कि ये कौन सा पंच है। तो ये इसमें पूछा है आपको सेंटर पंच, तो सेंटर सेंटर पंच जो है, सॉरी इसमें गलती है, सेंटर पंच 90 डिग्री होता है, यहाँ पर साठ डिग्री दिया है। तो हमेशा इसको ध्यान में रख के आप बनाइए कि सेंटर पंच है कि डॉट पंच है। तो इसमें थोड़ा मिस्टेक है, यहाँ पे जो है गलत छपा है। तो सेंटर पंच पूछा है तो सेंटर पंच में यहाँ जो सिक्सटी लिखा है, यहाँ ये नाइन्टी डिग्री का होता है। डॉट पंच पूछा होता तो साठ डिग्री का होता और प्रिक पंच पूछता तो तीस डिग्री का होता। तो ये मिस्टेक हुआ है थोड़ा, तो सेंटर पंच पूछा है तो नाइन्टी डिग्री होगा। इस तरीके से सेंटर पंच होगा, सिर्फ डिग्री का फ़र्क रहता है, बाकी आकार में सब एक जैसे ही होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाते हैं। पूछा था एलिप्स कैसे बनाना फोर सेंटर मेथड से। तो फोर सेंटर सेंटर मेथड से जो एलिप्स बनता है तो एक ये हो गया पॉइंट, एक ये पॉइंट होता है, एक ये, एक ये, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट। इन्हीं चारों पॉइंटों से आप प्रकार की सहायता से इधर से इतना बनता है, इधर से इस साइड से बनेगा, और यहाँ पे प्रकार रखेंगे तो इधर से बनेगा, इधर प्रकार रखेंगे तो इधर से बनेगा। तो ये इलिप्स हो गया। अंडाकार, अंडाकार जो आकृति बनी है इसी को इलिप्स कहते हैं। ये पूर्ण रूप से गोलाई में नहीं है, इसलिए इसको हम इलिप्स कहते हैं। तो इसका भी बनाने का तरीका होता है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसको लाइन में लिखने के लिए कहा गया था कि दिए गए प्लेट को सिस्टम अलाइन में लिखिए। तो हमने क्या बताया था कि आपको जो ये माप दिया है उसको आप डायमेंशन लाइन और एक्सटेंशन लाइन को बना के लिखना है। तो ये देख लीजिए, इसको एक्सटेंशन लाइन बोलते हैं, ये जो इस तरीके से लाइन बनी है इसको डायमेंशन लाइन बोलते हैं, और जो एरो बना है उसको एरो हेड बोलते हैं। तो ये आपको लिखना है माप का किस लाइन को कितनी दूरी से खींचनी है, एरो हेड की लंबाई कितना होता है, एक्सटेंशन लाइन की लंबाई कितनी होती है, ये सब आपको आपके कॉलेज में पढ़ाया गया होगा, किताब में भी है, तो वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं कि इसकी दूरी क्या क्या होती है। नहीं तो इसके इसके लिए भी हम अलग से एक वीडियो बना के डालेंगे, तब तक के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। तो ये है आपका एलाइन सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर का। तो इसमें आपको पूछा गया था टॉप व्यू, साइड व्यू और फ्रंट व्यू, तीनों व्यू को अलग अलग भागों में दर्शाना था। तो यहाँ पे देखिए ये साइड व्यू बना है, ये फ्रंट व्यू बना है और ये टॉप व्यू बना है। ये आपका आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन था, थर्ड एंगल में इसको बनाना था। तो थर्ड एंगल के सिंबल को इसी तरीके से आपको दर्शाना है। फिर से अलग से दिखा दे रहे हैं। जब भी आपको पूछा जाएगा कि थर्ड एंगल बनाना है तो थर्ड एंगल के प्रोजेक्शन के लिए आपको क्या करना है कि आपको इस तरीके से सिंबल बनाना है। ये एक आपको त्रिभुजाकार ऐसे आकृति बनानी है, इसके बाद दो गोला बनाना है। तो गोले की लंब, जो गोले का वृत्त का जो डायमेंशन होगा, छोटे वाले गोले का के लिए वृत्त का जो डायमेंशन है वो इस इस पीछे वाली लाइन से लिया जाता है, और जो बड़ा वाला डायमेंशन होगा गोले का वो बड़े वाले लाइन से लिया जाता है। और सेंटर लाइन एक तरीके से इस तरह से खींची जाती है, डॉट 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 करके सेंटर लाइन। और सेंटर लाइन खींचने के लिए भी आपको हम बता चुके हैं कि सेंटर लाइन जब भी खींचिएगा एक लाइन बड़ी होगी, एक छोटा, फिर एक बड़ी, एक छोटा, और दोनों के छोटे और बड़े लाइन के बीच में जो गैपिंग होगा वो वन मिलीमीटर का होगा। इतना बनाने के बाद आपको अगर फर्स्ट एंगल में पूछेगा तो ये जो गोला बना है ये इस साइड आके यहाँ बन जाएगा, मतलब फर्स्ट एंगल के लिए ये उठ के इधर आ जाएगा, और अगर थर्ड एंगल पूछा है तो ये पीस के पीछे छोटे लाइन के पीछे रहेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, जब भी आप ड्राइंग बना के कंप्लीट करेंगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, ये चीज़ लिखना अनिवार्य है, all dimensions are in M M. अगर आप ये लिखेंगे नहीं तो एग्जामिनर को पता नहीं चलेगा कि आपने जो ये माप लिखा है ये मिलीमीटर में है कि सेंटीमीटर में है कि मीटर में है। तो इस चीज़ को दर्शाने के लिए यहाँ पे लिखा जाता है all dimensions are in M M. तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपको लिखना। तो ये क्वेश्चन बीस नंबर का है, तो इसको करना बहुत ही अनिवार्य है। स्टार्टिंग आप यहीं से करिए, जब भी एग्जाम में बैठें तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को करिए, उसके बाद धीरे धीरे आप छोटे वाले क्वेश्चन को करना स्टार्ट करिए। तो आज के लिए आपको हम लेके आए थे ड्राइंग फर्स्ट ईयर का पेपर, प्रीवियस ईयर का पेपर था, तो काफ़ी सरल था, ज़्यादा टफ नहीं था। तो तैयारी करिए, नेक्स्ट तेरह तारीख से आपका एग्ज़ाम है, तो पहला पेपर आपका ड्राइंग है, तो ड्राइंग के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए। ड्राइंग में थोड़ा बहुत चेंजिंग भी हो सकता है, हो सकता है आपको इलिप्स की जगह आपको बहुभुज पूछ दे पॉलीगन बनाने के लिए कि पेंटागन बनाइए, हेक्सागन बनाइए, हेप्टागन बनाइए, ये भी पूछ सकता है। और हैंड फ्री में थोड़ा अलग चीज़ भी पूछ सकता है, हैमर बनाने के लिए भी पूछ सकता है, या hexa frame, chisel, lathe machine से संबंधित कुछ पार्ट्स वगैरह। तो आप काफ़ी हैंड फ्री के लिए काफ़ी टूल्स को अपने हाथों से बनाने का प्रैक्टिस करिए। ये नहीं है कि हम दो बता दिए तो वही दो बनाइए, और ऐसा नहीं है कि यही दो आएगा, कोई भी पूछ सकता है। तो किताब के सहारे आप काफ़ी जो है हैंड टूल्स को बनाते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलते हैं फिर वीडियो को आपको लेके आएंगे सेकंड ईयर का जो ड्राइंग का पेपर है उसके बारे में बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, लाल वाले बटन को दबाइए, दबा के रखिए, चाहे उसको कैसे भी करके दबाइए, लेकिन बटन दब जाना चाहिए। लाइक ठोकिए और वीडियो को शेयर करिए। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, नमस्कार।